मैं की टेली प्राइम के इस कोर्स में आपका स्वागत करता हूँ आज हम जानने वाले हैं पर्चेज वाचर के बारे में ही जिसका स्वाटकट की टेली प्राइम में F9 बटन होता है पर्चेज वाचर में दो तरह के वाचर होते हैं पहला आपका invoice based होता है और दूसरा आपका watcher based होता है invoice based वाले में हम stock item को डाल सकते हैं और watcher वाला जो आपका होता है उसमें हम खाली party का नाम और amount को डाल कर entry करते हैं अभी हम लोग यहाँ पर basic purchase watcher जानेंगे अभी हमारे पास stock item detail नहीं है खाली अभी हम नाम और amount डाल के entry pass करेंगे अभी हमारे पास खाली party का नाम है जिससे हम goods खरीद रहे हैं जिसे हम supplier भी बोलते हैं इस तरह का entry बस में आपको पढ़ा रहा हूँ पर आप जब job में entry करेंगे तो आपको ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला है आपको वहाँ पर bill दिया जाएगा जिसे देख करके आपको entry करना है जिसे हम लोग item invoice भी बोलते हैं वहाँ पर जो भी detail उसमें रहेगा वो सारा आपको entry करना है और आगे हम लोग जानेंगे item invoice के बारे में detail में तो मैं आज आता हूँ यहाँ पर अभी अपने purchase watcher page समान को purchase करते हैं तो वह आपका क्या होता है sundry creditor वह भी यहाँ पर क्या लिखा on credit base मतलब क्या उधार कोई भी party से आप यदि उधार समान खरीद रहें तो उसका आपका entry कहाँ पर होगा purchase watcher में होगा जिसका shortcut की F9 होता है यहाँ पर आपको दिख रहा है क्या लिखा हुआ पहला नंबर में purchase goods from Sarma and Company Sarma and Company नाम है किसी का और उससे हम समान क्या कर रहे हैं खरीद रहे हैं on credit base पे मतलब पैसा नहीं दे रहे हैं श्रिप खरीद रहे हैं 22,000 का समान हम purchase कर रहे हैं उससे तो debit मेरा क्या हो जाएगा purchase account होगा और credit क्या हो जाएगा Sarma and Company तो इस चीज को अभी हम लोग टेली प्राइम पे सीखेंगे तो मैं आ जाता हूँ अपने टेली प्राइम पे टेली प्राइम पे आने के बाद तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपना company को आपेंड कर लेता हूँ company आपेंड करने के बाद अभी हमको आना है watchers में और watchers में आने के बाद आप तो keyword से क्या प्रेस करना है F9 जो की purchase watcher का क्या है shortcut किये जैसे ही F9 प्रेस करेंगे तो item invoice को तो हमको आटाना होगा तो कैसे आटाएंगे तो keyboard से प्रेस करेंगे control H button जैसे ही आप keyboard से control H button प्रेस करिएगा तो आपके सामने में यहाँ पे तीन option आता है पहला आपका लिखा item invoice जो कि हम लोग जाने जिसमें कि आपका stock item रहेगा रेट रहेगा सारा detail आपको डालना होगा दूसरा लिखा हुआ है आपका accounting invoice यह कभी यूज होता है यह आपका service organization में यूज होता है तो इसको अभी हम लोग कुछ नहीं करेंगे next है आपका as watcher जो कि अभी हम लोग सीख रहे हैं तो directly यहाँ पर third number पर आजाना है और आपको keyboard से inter button प्रेस करना है जैसे ही आप inter button प्रेस करिएगा तो आपके सामने में यहाँ पर क्या होगा as watcher कुल के आजाएगा purchase watcher का keyboard से control H करना है और यहाँ पर आपको as watcher करके रखना है 001 ठीक है उसके बाद इंटर करेंगे यहाँ पर आप date डाल सकते हैं तो यहाँ पर आभी हम लोग डाल देते हैं तो आपको यहाँ पर date नहीं आ रहा है तो आपको keyboard से app 2 करना है और यहाँ पर पहले हम कर देते हैं 2, 11, 22 अभी इंटर करेंगे तो आप यहाँ पर भी ले लिया है तो आपका हो गया प्रोब्लम क्या आ रहा था कि मेरा जो टैली में था वो यहाँ पर आपका 382 वर दीख रहा था और date हम डाल रहे थे 2, 9 वर इसलिए नहीं ले रहा था तो पहले हम वहाँ पर app 2 बटन प्रेस करके यहाँ पर सही कर लिए जहाँ पर कि अभी 311-2022 दीख रहा है आप इसको computer के हिसाब से कर सकते हैं तो यहाँ पर आपका पहले से हो गया यहाँ तो अभी हम date डाल चुके हैं आप भी date डाल दीजिए उसके बाद date डालने के बाद आपको इंटर बटन प्रेस करना है तो यहा आप कीबोर्ट से अल्ट सी करिएगा आपके सामने में laser creation का option कुल के आएगा यहाँ पर टाइप कर लिजी सर्मा एंड कंपणी लिखने के बाद आपको इंटर बटन प्रेस करना है फिर इंटर करना है अंडर में आपका क्या जाएगा संट्रीक रिटर क्यों जाएगा क्योंकि इसको पैसा आपको क्या देना है SU लिखेगा automatic आपका यहाँ पर स्वाट हो जाएगा आप यहाँ पर संट्रीक रिटर स्लेट कर लिजी उसके बाद आपको यहाँ पर दिखता है maintain balance bill by bill आपको इसको yes रखना है यदि आप yes रखते हैं तो आपका जितना भी bill बनेगा सारा क्या रहेगा maintain रहेगा उसके बाद लिखता है यहाँ पर default credit period कितना दिन तक आप उससे उधार लेंगे तो यहाँ पर आप तीस डाल दीजी तीस दिन तक हम लोग ले सकते हैं उसके बाद इस वाले option को आपको yes करके रखना है credit for credit for days during watcher entry आपको check करते रहना है कि कितना दिन हुआ है ठीक है उसके बाद इंटर करेंगे यहाँ पर आपका GST के लिए आता था तो आपका भी नहीं आ रहा है क्योंकि हम क्या करके रखें उसको आप करके रखें कंट्रोल ए करेंगे तो यहाँ पर मेरा क्या हो चुका है कि लेजर बन चुका है उसके बाद यहाँ पर आपका receipt note आता है तो यह सबको अभी कुछ नहीं करना है आगे हम लोग जानेंगे detail में क्या होता है receipt note अभी यह सबको हम छोड़ देते हैं इंटर इंटर करते चलते है यदि आपको इंटर नहीं करना है तो आप डिरेक्टली कीबोर्ट से कंट्रोल ए बटन प्रेस करिए आपका save हो जाएगा उसके बाद आपको यहाँ पर क्या डालना है credit में amount डालना है तो amount आपका कितना था 22,000 तो हम यहाँ पर लिख जते हैं 22,000 उसके बाद इंटर इंटर करने के बाद यहाँ पर चार option दिखता है पहला दिखता है आपका advance दूसरा दिखता है against reference और तीसरा दिखता है new reference और चौता क्या on account तो यह होता क्या है against reference क्या होता है कि आप किसी बिल के reference में आप बना रहे है जब आप receipt या payment करिएगा तो आप against reference यूज करिएगा जब आप नया कोई वी वौचर एंटरी करिएगा तो आप new reference लिजेगा एडवांस मतलब क्या कि जब आप किसी को एडवांस पे करें तो एडवांस वाला लेंगे और अन एकाउंट में क्या होता है कि यदि आप किसी का खाता चला रहे हैं तो उसमें आप अन एकाउंट ले सकते हैं अभी हम लोगों नीव रिफ्रेंस रखेंगे, इंटर करेंगे और इंटर करने के बाद आपका निक्स्ट आएगा पर्चेज अकाउंट आएगा तो आपका यहाँ पर inventory allocation खुल के आता है तो इसके बारे में हम लोगों ने जाना था कि यह क्यों खुल के आता है जब आपके पास item रहेगा तो आप यहाँ पर item select कर सकते हैं बट अभी मेरे पास कोई item नहीं है तो इसको skip करेंगे skip करने के लिए keyboard से आपको enter button प्रेस करना है तो यह आपका हट जाएगा आपको दिख रहा है कि credit में क्या है सर्मा एंड कमपनी है और नीचे आपको दिख रहा है कि debit में purchase account है और जो हम लोगों ने यहाँ पर reference number डाला था bill का वो भी यहाँ पर दिख रहा है उसके बाद enter करेंगी narration लिखने का option आता है तो यहाँ पर आपको narration टाइप करना है तो अभी हम लोग यहाँ पर सबसे पहले हम यहाँ पर अभी narration टाइप करेंगी तो क्या narration होगा being goods purchased on credit यहाँ पर आपको दिख रहा है कि मैं यहाँ पर लिख चुका हूँ being goods purchased on credit purchased on credit का मतलब क्या है कि उधार हमने यहाँ पर समान को खरीद लिया है उसके बाद enter करेंगे तो यह entry मेरा क्या हो चुका है accept हो चुका है अब दूसरा करना है तो दूसरा करने के लिए पहले हम देख लेते हैं क्या entry है तो दूसरा आपको यहाँ पर दिख रहा क्या लिखा है about goods worth rupees 32,100 from Sanjeeb on credit मतलब हम सामान खरीद रहें कितना का खरीद रहें 32,100 का किसे खरीद रहें Sanjeeb से वो भी क्या on credit based मतलब उधार तो इसका entry कैसे होगा तो DR में आपका purchase आएगा और CR में आपका Sanjeeb account आएगा purchase में सारा entry सेमी रहता है कुछ अंतर नहीं रहता है तो अब हम इसको भी बना लेते हैं तो हम आजाते हैं अपने टैली प्राइम पे टैली प्राइम पे आने की बाद यहाँ पे कोई दूसरा invoice नमबर डालना है तो यहाँ पे हम लोग डाल देते हैं YT-006 उसके बाद इंटर करेंगे date यहाँ पे automatic आ गया कुछ नहीं करना है फिर इंटर करना है credit में आपको यहाँ पे क्या था credit में आपका था Sanjeeb account तो हम Alt-C करके create करेंगे Sanjeeb account उसके बाद इंटर करेंगे यह भी आपका Sanjee creator होगा उसके बाद maintain balance bill by bill को yes रखना है default credit period हम लोग डाल देते हैं 30 days का इंटर करेंगे check for credit days during watcher entry इसको भी आपको yes करके रखना है उसके बाद बाद की आपको detail डालना है तो आप डाल सकते हैं आपको डालना है तो आप डाली control A करेंगे तो यहाँ पर मेरा create हो जाएगा उसके बाद अदर कहीं कुछ नहीं करना है फिर से control A करना है और जब party detail आएगा तो फिर control A करना है तो शार आपका 80 चल जाएगा उसके बाद इसका amount कितना था 32,100 तो यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं 32,100 उसके बाद इंटर करेंगी यहाँ पर आपका new reference रहेगा उसके बाद आपको DR में क्या डालना है purchase account डालना है तो यहाँ पर purchase account आप हम लोग डाल लेते हैं यदि आपका inventory allocation खूल रहा है तो आपको इसको skip करना है इंटर से फिर इंटर करेंगे यहाँ पर आपका narration लिखने का option आता है तो अभी हम लोग क्या करेंगी पीछे वाला narration को इसमें paste करेंगे तो यदि आप recent में कोई narration लिखे हैं और जाते हैं आपको कि फिर से वही लिखना है तो आपको type करने का कोई ज़रत नहीं है आपको keyword से प्रेस करना है control के साथ R बटन तो क्या होगा कि recent वाला आपका यहाँ पर narration लिखा जाएगा आपको shortcut की याद रखना है control के साथ R उसके बाद इंटर बटन प्रेस करेंगे फिर से इंटर करेंगे तो यहाँ पर मेरा क्या हो चुका है कि अभी दो purchase watcher यहाँ पर मेरा बन चुका है तो आपको समझ में आए कि कैसे हम लोग purchase watcher पर काम करेंगे तो आप इन दोनों watcher का practice करिए अपने teleprime पर तो thank you